Noida Expressway के पास में बने हुए ये Pent Houses Location-wise तो Prime है ही जिसमें Noida Expressway और Aqualine Metro के साथ में काफी अच्छी connectivity मिलती है Pent House में एंटर करते हुए काफी अच्छी impressive entry बनाई गई है और साथ ही में काफी बड़ा dining और drawing area भी है वहीं पे lower ground से अपर ग्राउंड जाने के लिए सीडिया बनाई गई है Pent House का kitchen भी काफी spacious है और साथ ही में इस society में Pent Houses के अलग-अलग configurations और sizes आते हैं जिसमें starting शोबे सो और ending 3300 square feet के Pent Houses मिलते हैं Pent House के dining और drawing के साथ में balconies पार्क की तरफ उपन होती है और नहीं पे lower ground पे एक bedroom और साथ में bathroom बना हुआ है लोर ग्राउंड से अपर ग्राउंड जाने के लिए सीडियों का सहारा लिया जाता है जहां पे ऊपर तीन और bedroom बने हुए हैं और साथ ही में काफी बड़ियर स्पेस स्टोर के लिए यूटलाइस या स्टडी रूम के लिए छोड़ा गया है फ्लाट के दूसरे बेडरूम और तीसरे बेडरूम के साथ में balcony connected है और इसको काफी अच्छा व्यू देखने को मिलता है फ्लाट के तीसरे बेडरूम के साथ में bathroom attached है ये bathroom चोथे बेडरूम के साथ में भी connect होता है अपर ग्राउंट फ्लोर पे तेन बेडरूम दो बाथ रूम और एक काफी बड़ा area study या store के लिए बना हुआ है और ओर और दिएजके प्लस तड़ी या servant का ये penthouse एक reasonable कीमत में एक prime location में लेने के लिए एक अच्छा option consider किया जा सकता है